नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजाया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों बुलन सहर के इस गाउ में एक आयुरवादिक अस्पताल है जिसमें थोड़ा बहुत काम होता है अलोपेतिक टॉक्टरों की यहाँ पर कमी है यही वज़ा है कि गाउ में चब भी किसी को संक्रमन होता है तो उसको समय सी राज नहीं मिल पाता जिसके जलते गाउ में आप तक 22 मौते हो गई है गाउ में स्वास्वेभाग की टेप को जिन पहरे आई थी उन्होंने चार्ज भी की मगर रिपोर्ट अभी तक पेंडिंग है पुरन सहर से 7 किलमेटर दूर नैथला हसनपुरी गाउ में पिछले 20-25 दिरों में कुरोना जैसे लक्षूर की वज़ा से 22 गाउं के लोगों से जब इंडेन प्राइम न्यूस की टीम ने बातचीत की तो उन्होंने मास्क ना लगाने और सोसल डिस्टेंसिंग के पालन ना करने को ले करके पूछे गर सवाल पर अलग अलग बहाने बताने की कोशिश की कुछ गाउं ने बताया कि वह अभी घर में म लेकिन आजवाब भूल गई हैं लेकिन जब सामने आएं तो बात कुछ और ही थी गाउं के बुजर्ग वेक्ति जिम की उम्र करीब 58 साल थी उन्हें बताया कि उनको दमा की बिमारी है इसलिए जब भी वह मास्क लगाती है तो उनको सांस लेने में तक्रीफ होती है इसी व जाबर है गाउं में एक आरवरादिक अस्पताल है जिसमें थोड़ा बहुत काम होता है अलोपैतिक डॉक्टरों की यहां पर कमी है नहीं वज़ा है कि गाउं में जब भी किसी को संक्रमन होता है तो उसको समय से इलाज नहीं मिल पाता जिसके चलते गाउं में अब तक 25 के लिए लोग तरस रही है इस गाउं में किसी मी तरीके के अस्पताल के विवस्था नहीं है सिर्फ छोड़ा चाप डॉक्टर यहां मौजूद है एक महिला यहां के छोड़ा चाप डॉक्टर की दुकान पर मौजूद है महिला को पिछले कई दिरों से बुखार आ रहा है डॉक्टर के मताविक उसके प्लेट लिट्स टाउन है इलाच यही पर किया जा रहा है और गौम यह देखा गया है कि पहले लोग इलाच कराने में सालधाने नहीं बरती हैं देरी होती है उसके बाद जब सीरिस मामला हो जाता है तो उनको शहर ले जाया जाता है यही है कि गाउन में लोगों की जादा मौत हो रही है विरो रिपोर्ट आई फियर्ट